जैसे कि आप सभी को पता होगा कि 22 तारीख को आने वाली 22 तारीख को यानी शिब एएम में रखा गया ट्विटर स्पेस के ऊपर, तो इसी की जानकारी यहाँ पर 19 घंटे पहले Shiba Inu ने भी दी है। अब बात करेंगे जो ये शिब एएम में रखा गया तो इसके बीच में क्या कुछ टॉपिक्स रहने वाले हैं और क्या इस एएमए का फर्क पड़ेगा प्राइस के ऊपर या नहीं, और सबसे मेन चीज इसके अंदर जो स्पेशल गेस्ट है वो कौन होने वाले हैं। चलिए यहाँ पर हम इस टॉपिक को कवर करते हैं by the help of Watcher News के एक आर्टिकल के जरिए से। दरअसल में वाचर न्यूज़ ने एक आर्टिकल पब्लिश किया, इन्होंने साफ साफ बताया भाई कौन कौन यहाँ पर स्पेशल गेस्ट रहने वाले। देखिए यहाँ पर दो मेन गेस्ट रहने वाले, सबसे पहले तो हमारे सातोशी कुसामा खुद है और दूसरे हैं यहाँ पर विलियम वोल्क। अब जो विलियम वोल्क को नहीं जानते मैं बता दूं, दरअसल में जो Shiba Inu की गेम डेवलप कर रही है, जो टीम लगी हुई है, तो उसके मेन यहाँ पर जो मेन ओनर है वो है विलियम, यानी William and team is currently working toward developing a Shib Shib themed game which is scheduled to be release this year. इसी साल में यहाँ पर गेम आने वाली है जो लॉन्च होने वाली है। तो मेन अब क्या टॉपिक रहने वाले हैं इसके बीच में, वो क्या कुछ नहीं और उसका प्राइस पे क्या फ़र्क पड़ेगा तो वो भी हम जानते हैं। सबसे पहले तो हम बात करते हैं टॉपिक्स कौन कौन से यहाँ पर रहने वाले हैं एएमए में। देखिए मैं बता तो रहा हूँ एएमए में, एएमए में दरअसल में क्या चीज़ होता है, जो लोग आज नए जुड़े उनको मैं बता दूँ, एएमए का मतलब होता है आस्क मी एनीथिंग, मतलब यहाँ पर कोई भी क्वेश्चन पुट किया जा सकता है सातोशी कुसामा से। और यहाँ पर और भी पब्लिक होगी, यही दो, ये तो स्पेशल गेस्ट है, बाकी बहुत से पीपल होंगे जो डायरेक्टली क्वेश्चन पुट कर सकते हैं यहाँ पर और उनका जवाब हमें देना होगा। चलिए यहाँ पर कौन कौन से टॉपिक कवर होंगे। मेन सबसे पहले डोजे डाओ प्रोजेक्ट कवर होगा, हालांकि फेस वन उन्होंने लॉन्च कर दिया डोजे डाओ का, वो मैंने कल परसों के वीडियो में एक्सप्लेन कर दिया था पूरी तरह से भाई क्या ये प्रोजेक्ट और इसके क्या हेल्प हमें मिलने वाली है। दूसरा इकोसिस्टम के ऊपर बात की जाएगी शिब के लिए, के और बोन के। थर्ड यहाँ पर Shiba स्वैप से रिलेटेड भी कुछ बात की जाएगी, कुछ डिस्कशन की जाएगी। फोर्थ यहाँ पर वैलीज डिसेंट्रलाइज्ड फूड के बारे में भी कुछ डिस्कशन की जाएगी भाई उनकी ब्रांचेज फ्रेंचाइजेज किस तरह से वो आगे बढ़ानी है यहाँ पर। नेक्स्ट हमारी मेटावर्स जिसका कोड नेम हमने शिबर्सी रखे उसके ऊपर भी बात की जाएगी यहाँ पर, और साथ के साथ गेम्स के ऊपर और शिबोशिस के ऊपर बात की जाएगी यहाँ पर। तो गाइज ओवरऑल देखा जाए तो मतलब यहाँ पर हर कोई टॉपिक कवर हो जाएगा, जिसका जो भी टॉपिक होगा भाई कब ये, जैसे हमारा मैं मान लो मेरा कोई क्वेश्चन है भाई कब गेम लॉन्च होने वाली है तो वो को टॉपिक कवर हो जाएगा यहाँ पर, एनएफटीज़ का टॉपिक कवर हो जाएगा, मतलब बहुत सी वाइड चीज़ें इस एएमए के बाद में कंफर्म हो जाएंगी भाई हाँ वाक्य में इस साल में कब और किस मंथ में ये चीज़ें रिलीज़ हो जाएगी, जिसके बाद हम आइडिया लगा सके हाँ यार उसके बाद तो प्राइस अच्छा खासा इंक्रीज हो जाएगा। अब यहाँ पर स्पेशल गेस्ट की बात करें तो स्पेशल गेस्ट में देख सकते हैं सातोशी कुसामा और विलियम वो स्पेशल गेस्ट है ट्विटर स्पेसेस के ऊपर, और भी फर्दर बहुत से मैंने आपको बताया पीपल यहाँ पर जुड़ रहेंगे। चलिए यहाँ पर नेक्स्ट बात करते हैं हमारी जो एशिया की रिपोर्ट आई है। दरअसल में कल मैंने दिखाई थी यूएसए की रिपोर्ट, उससे पहले मैंने दिखाई थी कनाडा की रिपोर्ट लास्ट वीक की टॉप टेन ट्रेंडिंग कॉइन्स की। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर लगभग बारह घंटे पहले मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ, देखिए लगभग 12 घंटे पहले यहाँ पर एक रिपोर्ट जारी की है कोइन गीगो ने, जो क्या है लास्ट वीक की है एशिया से। अब आप डेट भी देख सकते हैं, 12 फरवरी से 18 फरवरी की ये डेट है। यहाँ पर Shiba Inu हमारा लाई कर रहा है फिफ्थ रैंक के ऊपर 16 बिलियन मार्केट कैप के साथ, यहाँ पर देख सकते हैं। यानी अब एशिया के बीच में पहले क्या था, पहले मतलब एशिया में हम रहते थे लेकिन यहाँ के लास्ट के डिजिट्स में रहते थे हम। Shiba Inu जो हमारा था नौवें, आठवें, दसवें इस तरह के रैंक पर रहता था, लेकिन अब एक अच्छा खासा उछाल देखने को मिला है Shiba Inu का फिफ्थ रैंक पे, वो भी टॉप टेन ट्रेंडिंग कॉइन्स के बीच में। सेम वे में यूएसए में भी उछाल देखने को मिला और कनाडा के बीच में उछाल देखने को मिला। यानी अब आप यहाँ से आइडिया लगा सकते हो बट दिन प्रतिदिन जो पॉपुलैरिटी है वो Shiba Inu की कहीं ना कहीं बढ़ती हुई नजर आ रही है, और जो बहुत ही अच्छी चीज़ है पूरी की पूरी Shiba आर्मी के लिए। तो गाइज नेक्स्ट यहाँ पर बात निकल के आ रही है, बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है, ये है रिवोल्ट बैंक की तरफ से। दरअसल में रिवोल्ट बैंक एक यूएस का बैंक है यहाँ पर, जो क्या करता है आपको फाइनेंशियली जो भी मदद चाहिए वो आपको प्रोवाइड कराता है। यहाँ पर इन्होंने क्या किया, इन्होंने Shiba Inu को ऐड किया, वो भी बहुत ही साइलेंटली, किसी को कानों कान खबर ही नहीं होती। देखिए यहाँ पर पहले तो आर्टिकल का टाइटल रीड आउट कर लेते हैं, Revolut silently add Shiba Inu to its banking app with 15 million user. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बैंकिंग ऐप में इन्होंने Shiba Inu को ऐड किया और इनके बैंकिंग ऐप के यूजर्स देख सकते हैं 15 मिलियन यूजर्स हैं इनके। तो सोच सकते हैं अब यहाँ पर जब इन्होंने इस चीज़ को ऐड किया तो जो इसका इम्पैक्ट है वो क्या रहने वाला है यहाँ पर, जहाँ पर 15 मिलियन ऑलरेडी यूजर्स की तादाद है। यहाँ अगर मैं ऑफिशियली इनका ट्विटर पेज दिखाऊं तो ऑफिशियली ट्विटर पेज पे आप यहाँ पर देख सकते हो रिवोल्ट, और यहाँ पर देख सकते हैं फाइनेंशियल सर्विसेज 2014 से ये, ये वैसे तो ग्लोबली पूरे जहाँ पर भी जरूरत है वहाँ पर ये हो जाते हैं, बाकी ये यूएसए के बीच में ही है। One app to manage all things all money. तो गाइज यहाँ पर इसके बाद जो इम्पैक्ट रहने वाला है वो बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स हमें मिलने वाला है। हालांकि अभी मिला नहीं है रिस्पॉन्स, लेकिन धीरे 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 ये रिस्पॉन्स मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पर देख भी सकते हैं UK challengers bank Revolut seem to expanding its crypto currency asset after silently adding the meme token Shiba Inu to its banking app. तो यानी यहाँ से जो पॉपुलैरिटी है Shiba Inu को उसका भी आप अंदाज़ा लगा सकते हो यूके के बीच में, सॉरी यूएस नहीं था ये यूके था, यूनाइटेड किंगडम के बीच में। तो भाई यहाँ से मेन चीज़ ये है भाई जो हमारी पॉपुलैरिटी है वो किस तरह से गेन हो रही है, और अब बैंकिंग सेक्टर ने भी एक नया मोड मोड़ लिया है क्रिप्टो करेंसी को एक्सेप्ट करने का यहाँ पर, या फिर अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने का यहाँ पर। तो सेम वे में एक बैंक एकदम सामने आया और जिसके यूजर्स भी ऑलरेडी 15 मिलियन यूजर हैं यहाँ पर। नेक्स्ट यहाँ पर ट्वीट डाला है स्टीवन कूपर ने। दरअसल में कुछ नई चीज़ें आई हैं यहाँ पर, जैसे नए मग आ गए हैं, नई जर्सीज आ गई हैं, Shiba Inu की ही नई टी शर्ट्स आ गई हैं, तो जिसको जो परचेज करना है वो परचेज आउट कर सकता है bigger entertainment dot com website पे जाके डायरेक्टली। उन्नीस घंटे पहले उन्होंने यहाँ पर ट्वीट डाला था। और आपको तो पता है स्टीवन कूपर ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर बर्निंग की तरफ ध्यान देते हैं, भाई किसी भी तरह से Shiba Inu की बर्निंग होती रहे ताकि जो टोटल सप्लाई है उसको कम किया जाए और जो प्राइस है उसको बढ़ाया जाए यहाँ पर। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं भाई आज जो मार्केट है वो क्या कुछ देखने को रहा है, क्या Shiba Inu के प्राइस में चेंज देखने को रहा है। तो गाइज अगर ओवरऑल मार्केट की बात करूँ तो ओवरऑल मार्केट चल रही है माइनस के बीच में और लगभग चार परसेंट से माइनस में अभी दिखाई दे रही है, जिसके कारण जो बिटकॉइन है वो चार पॉइंट दस परसेंट से माइनस में है, इथेरियम है ये भी लगभग चार परसेंट से माइनस में यहाँ पर, और फर्दर कॉइन्स की बात करें तो बी एन बी भी माइनस में दिखाई दे रहा है। मतलब आप अगर यहाँ पर देखोगे, ये देखिए टॉप टेन भी देखोगे तो टॉप टेन में से एक दो ही दिखाई देगा जो स्टेबल कॉइन होते हैं, बाकी सब के सब यहाँ पर माइनस में आपको दिखाई देंगे क्योंकि ओवरऑल मार्केट चार परसेंट से माइनस में यहाँ पर। अब बात करते हैं Shiba Inu की, तो गाइस Shiba Inu भी माइनस में यहाँ पर बना हुआ है, आप देख सकते हैं। सुबह का टाइम थोड़ा सा फ्लक्चुएशन देखने को मिली थी प्राइस में और उसके बाद मार्केट डंप डाउन होने के कारण और कुछ अपने ही फैक्ट्स के कारण Shiba Inu माइनस में चला गया, क्योंकि कुछ ना रूमर्स यहाँ पर आ गए हैं भाई Shiba Inu को मत परचेज करो, इसकी जगह बेबी डोज को परचेज कर लो, वो ज़्यादा अच्छा मुनाफा देगा आपको। मतलब बहुत से रूमर यहाँ पर फैलाए जा रहे हैं इसके रिगार्डिंग। लेकिन जिन्होंने खरीदा हुआ है वो वेट करो, सिर्फ वेट करने के बाद जो रिजल्ट मिलेगा आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देने वाला है Shiba Inu, बहुत सा पैसा आपको देने वाला है। देखिए अभी प्राइस की बात करें तो लगभग आठ परसेंट से माइनस में चल रहा है Shiba Inu, लेकिन जो रैंक हमारा वो चौदह रैंक पे स्टेबल है, यानी बरकरार अभी हम चौदह रैंक पे। प्राइस ग्राफ की अगर मैं बात करता हूँ, देखिए सुबह के टाइम प्राइस ने पंप किया था, यहाँ पर जा रहा था प्राइस पॉइंट के तेईस पॉइंट तिहत्तर परसेंट तक यहाँ पर प्राइस ने पंप किया। उसके बाद से फिर ये माइनस में आना स्टार्ट हुआ क्योंकि जो मार्केट थी वो ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के बाद से डाउनवर्ड की तरफ चलना स्टार्ट हो चुकी थी। उससे पहले मार्केट डाउन थी, लेकिन फिर थोड़ी सी जीरो पॉइंट जीरो पंद्रह परसेंट की मार्केट प्लस में गई, फिर दोबारा डाउन में चल गई। फिर उसके बाद तो भाई साढ़े ग्यारह बारह बजे के बाद तो मार्केट धड़ धड़ा धड़ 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 नीचे की तरफ चल गई और अभी भी चार परसेंट डाउनवर्ड में है यहाँ पर। चलिए अब बात करते हैं ट्रेडिंग वॉल्यूम की। तो गाइज अब जब प्राइस ज़्यादा माइनस में चला जाता है तो आपको तो पता है ट्रेडिंग वॉल्यूम ऑलमोस्ट बढ़ जाता है यहाँ पर, और सेम वे में ट्रेडिंग वॉल्यूम ने उछलना स्टार्ट कर दिया यहाँ पर, क्योंकि जो इन्वेस्टर होते हैं वो सोचते हैं भाई अब सही टाइम है इन्वेस्टमेंट करने का, क्योंकि प्राइस ऑलरेडी माइनस में है तो जल्दी से जल्दी परचेज कर लो, जिसमें ज़्यादा कॉइन परचेज हो जाएंगे और उनका मुनाफा उतना ज़्यादा बढ़ जाएगा यहाँ पर। तो गाइज होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा, अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दो, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि इस तरह के अपडेटेड वीडियो यहाँ पर मैं डेली लाता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। Thank you guys.